साबुदाने की नई मजदार और चटपटी सी रेस्पी स्वागत थे आपका इंडियन फुर्स्वी तोजा में तो चलिए चटपट बनाना शुरू करते हैं आधा कप बड़े दाने वाला साबुदाना साबुदाने को दो से तीन बार साब पानी से धुल लेना है और उसमें का जो सफेद सफेद पाउडर होता है उसे छान कर हटा देना है यहां हमने लिया एक चौथाई कप पानी, आधा कप साबुदाना और साबुदानों को धुलने के बाद हमने एक चौथाई कप पानी डालकर साबुदाने को रात भर भिंगो कर छोड़ दिया था यह अच्छी तरह से फूल चुका है तो अगर आप 6-7 घंटे के लिए इसे भिंगो कर छोड़ देंगे तो साबुदाना अच्छी तरीके से फूल जाएगा अब मैं इसे फोल लेती हूं इसमें पानी बिल्कुल नहीं है बिल्कुल सूखा सा है यह देखिए जब मैं इसे नीचे गिराऊंगी तो यह पूरे दाने अलग-अलग हो जाएगे और हाथ में मेरे बिल्कुल पानी नहीं लग रहा है तो इस तरीके से यह बिल्कुल सूखा सा होना चाहिए अब एक दाने को मैं मैस करके देख लेती हूं यह पूरी तरह से फुल चुका है आटे की तरह मैस हो जा रहा है इसे किनारे रख देते हैं गैस चलाकर तड़का पैन गरम करेंगे एक चमस देसे घी डाल देंगे इसमें हम 10 से 12 करी पत्ते डालेंगे और गैस ओफ कर देंगे नहीं तो सारे करी पत्ते छटक करके बाहर आ जाएंगे थोड़ा से इसे हम भून लेंगे दुबारा से हम गैस को ओन कर देंगे थोड़ा से-से कडखोने देते हैं, गैस ओफ कर देंगे, और साबुदाने में इसका तड़का लगा देंगे, अच्छी तरीके से मिला देंगे, सारे दानों में एक घी की एक कोटिंग बन जाएगी इस तरीके से, आधर टुकडा निबू का रसनी चोड़ देंगे, इस तरी कैस की तरब, कैस चलाकर कड़ा ही गरम करेंगे, एक चमच देसी घी डाल देंगे, आधा चमच जीरा डालेंगे, इसे चटक में देंगे, यहां हमने एक बड़े साइड आलू को इस तरह से छोटे-छोटे टुकडो में काट करके लिया हुआ है, आप चाहे तो उबले का प्रियोक कर सकते हैं, उसे चोटे-छोटे टुकडो में काट लें और इसे भीम डाल देंगे, थोडा से भूं लेंगे, एक चमच इसमें कूटा हुआ अध्रक डाल देंगे, आलू को किनारे कर देते हैं, अध्रक को थोड़ा बून लेंगे, इसके बाद आलू में मिला क कर भूनेंगे आप इसमें अध्रक और हरी मिर्च दोनों को साथ में कूट करके डाल सकते हैं स्वाद उनसार सेंधा नमक डाल देंगे आप चाहे तो साधा नमक भी डाल सकते हैं लेकिन अगर ब्रत में बना रहे हैं तो सेंधा नमक का प्रियोक करतें धक्कन लगा देंगे ध आलो को काट करके चेक कर लेंगे, आलो पुरी तरह से पक्या है, आधा चमच कुटी हुई काली मिर्च पाउडर डाल देंगे, और थोड़ा सा चिली फ्लैक्ष डाल देंगे, तो अगर आप रत में लाल मिर्च नहीं खाते तो इसे ना डाले, सब को अच्छी तरीके से मिला देंगे, अब ये साबुदाने को डाल देते हैं, अच्छे तरीके से मिलाएंगे, और यहां हमने आधा मुठी मुठी मुणफली भूनी हुई लिया है, इसे हलका सा क्रस कर लिया था, इसे डाल देंगे, और सब को अच्छी तरीके से मिला देंगे, आप चाहे तो घी में पहले मुठली को भून कर भी इसमें डाल सकते हैं, थोड़ा सा बारिक कट अवरे धनिया की पत्ती डाल देंगे, और यह बचा हुआ निवो का रस डाल देते हैं, और इसे हम दो से तीन मिलाड तक इस तरीके से भून लेंगे, तो जैसे जैसे हम भूनना सुरू कर देंगे साबुदाना बिल्कुल ट्रांस्परेंट हो जाएगा, सबको अच्छी तरीके से मिला देंगे, और यह देखिए, बिल्कुल खीला खीला यह साबुदाने का पोहा बन करके तयार हो गया है, आप देख सकते हैं, बिल्कुल भी इसमें चिपचिपाहट नहीं है, अगर आप साबुदाने का पोहा बन करके तयार है, काफे यमी, काफे हेल्दी, काफे टेश्टी और बहुत कम समय में, इस तरीके से जब आप साबुदाने का खिचडी या पोहा बनाएंगे, तो यह बिल्कुल इस तरह से खिला खिला बनेगा, आधा टुकड़ा निवू का रस और र आपको बहुत पसंद आएगा, ब्रत हो या बीना ब्रत हो इस रेश्टी को आप बना करके खा सकते हैं, बच्ची हो या बड़े हो सबको काफी पसंद आता है, मिलते हैं ने रेश्टी के साथ, तब तक टाटा, भाइबा, एंड टेक क्यर